दोस्तों, वैसे तो YONO SBI application को State Bank of India ने अपने कस्टमर्स को सर्विस प्रोवाइड करने के लिए लॉन्च किया था, लेकिन अब इस एप्लीकेशन को सभी इस्तेमाल कर पाएंगे क्योंकि इस एप्लीकेशन में अब UPI का फीचर भी अपडेट कर दिया गया है। मतलब कि जैसे फ़ोन पे एक एप्लीकेशन है, पेमेंट एप्लीकेशन है, इसमें आप जो है ना अपने Bank Account को link कर पाते हैं, then UPI payment आप कर पाते हैं। सेम इसी प्रकार से UPI फीचर को ऐड कर दिया गया है आपके YONO SBI application में। मतलब कि अगर आपका SBI मतलब State Bank of India में अगर आपका Bank Account ओपन नहीं है, फिर भी आप जो है ना किसी भी बैंक में अगर आपका खाता खुला हुआ है तो अब आप लोग इस एप्लीकेशन को इस्तेमाल कर पाओगे। आप फ़ोन पे की तरह ही इसमें भी अपने Bank Account को link करके अपना UPI payment कर पाएंगे। तो चलिए जानते हैं कि कैसे आप लोगों को इस एप्लीकेशन में अपने Bank Account को link करना है। स्टेप बाय स्टेप आप लोगों को सारी जानकारी देंगे, इसलिए आप लोगों को इस वीडियो को कंप्लीट वॉच करना है। इससे पहले अगर आपको वीडियो अभी तक पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले आप लोगों को अपने फ़ोन का गूगल प्ले स्टोर ओपन करना है और यहाँ पे आप लोगों को सर्च करना है YONO SBI. यहाँ पे हम सर्च कर रहे हैं, यहाँ पे रिकमेंड कर दिया गया, आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। यहाँ पे आप लोगों को सिंपली इसे सर्च कर देना है। हमें सर्च करेंगे यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे सर्च करते ही आप लोगों के सामने ये जो एप्लीकेशन है आप लोगों के सामने आ जाता है। आप लोग यहाँ पे देख सकते हो YONO SBI बैंकिंग, इस पर आपको सिंपली क्लिक करना है। क्लिक करते ही आप लोगों को यहाँ पे इंस्टॉल का बटन मिलेगा। हमने पहले से इसे इंस्टॉल कर रखा है, इसलिए हमें ओपन का बटन यहाँ पे शो हो रहा है। सो आप इसे इंस्टॉल करेंगे, हम इसे ओपन कर रहे हैं। ओपन करने के बाद आप लोगों को कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पे इस एप्लीकेशन का जो इंटरफेस है कुछ इस प्रकार का देखने को मिलता है। आप लोग यहाँ पे देख सकते हो न्यू टू SBI, यहाँ पे आप देख सकते हो one step payment solution, send और receive money through UPI, scan pay, pay contacts and more. यहाँ पे आप लोग देख सकते हो UPI के जो फीचर है, जो जिसके बारे में मैंने आप लोगों को इंट्रोडक्शन में बताया है, ये फीचर जो है यहाँ पे अपडेट के थ्रू आ चुका है। आप लोग जो है सिंपली इस पे रजिस्ट्रेशन करने के लिए आप लोगों को ये रजिस्ट्रेशन नाउ का जो बटन है इस पर आपको सिंपली क्लिक करना है। दोस्तों आप लोगों को इस प्रकार से परमिशन मांगा जाता है, तो आप लोगों को यहाँ पे वाइल यूजिंग द ऐप ये परमिशन आप लोगों को दे देना है। यहाँ पे आप लोगों को अलाउ कर देना है, ठीक है। अलाउ करने के बाद आप लोगों के सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे आप लोगों को सिम चूज करना होगा। अगर आपके फ़ोन में दो सिम है तो यहाँ पे आप लोगों को दो सिम का ऑप्शन मिलेगा, लेकिन हमारे केस में केवल सिंगल सिम है तो यहाँ पे हमें एक ही ऑप्शन है। आप लोगों को सिंपली इसके ऊपर क्लिक कर देना है। आप लोगों को थोड़ा सा इंतजार करना है, ठीक है। टाइमर चल रहा है, आप लोग देख सकते हो। यहाँ पे इस वाले इंटरफेस में आप लोगों को यहाँ पे बैंक सिलेक्ट करने का ऑप्शन आ जाता है। तो यहाँ पे आपका जिस भी बैंक में अकाउंट है उसको आप लोगों को सिंपली सिलेक्ट करना है। तो हम यहाँ पे H D F C bank के ऊपर सिंपली क्लिक करेंगे। ये ऑटोमेटिक प्रोसेस होना स्टार्ट हो जाएगा। प्रोसेसिंग के बाद दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख सकते हो इस प्रकार से हमारा जो Bank Account है यहाँ पे आ चुका है। अगर आप जो है अपना UPI पिन को फॉरगेट करना चाहते हो, अगर आप फिर से बनाना चाहते हो नए तरीके से, तो कार्ड नंबर डाल के आप जो है अगेन अपना UPI पिन बना सकते हो। यहाँ पे फॉरगेट UPI पिन का ऑप्शन मिलता है, इस पर क्लिक करके। लेकिन अगर आप नहीं बनाना चाहते हो, पहले से आपने बना रखा है, तो आपको सिंपली यहाँ पे अपने अकाउंट के ऊपर क्लिक कर देना है। इसके बाद आप लोगों के सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाता है। आप लोगों को यहाँ पे एक एम पिन क्रिएट करना होगा to log in your account. यहाँ पे आप लोगों को करना ही होगा ये। सो यहाँ पे नेक्स्ट के बटन पे आप सिंपली क्लिक करेंगे, अपना एक नया एम पिन सेट करेंगे जो कि सिक्स डिजिट का होगा। ठीक है, आप लोग उसे यहाँ पे इंटर करेंगे। इसके बाद यहाँ पे दोबारा से इंटर करेंगे। आप लोगों को इसे सिंपली सबमिट कर देना है। इसके बाद आप लोगों के सामने यहाँ पे इस प्रकार का कॉन्ग्रेचुलेशन का पॉपअप आ जाता है। आप लोगों को यहाँ पे अपना बायोमेट्रिक जो है, अगर आप लोगों के फ़ोन में बायोमेट्रिक दिया हुआ है तो ये वाला ऑप्शन आ जाएगा। ठीक है, यहाँ पे आप लोगों को इसे इनेबल कर देना। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने इसे इनेबल कर दिया है। इसके बाद यहाँ पे ये ऑटोमेटिक जो है ना आप लोगों का जो टच आईडी है ये इनेबल हो जाएगा। आप लोगों को सिंपली इसे ओके कर देना है। इसके बाद आप लोग यहाँ पे देख सकते हो YONO SBI में आप लोगों का जो अकाउंट है वो सक्सेसफुली यहाँ पे लिंक हो चुका है। यहाँ पे इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा आप लोगों के सामने। यहाँ पे कॉन्टैक्ट का ऑप्शन है, कॉन्टैक्ट के थ्रू आप लोग जो है किसी को पैसे भेजने चाहते हैं तो आप यहाँ से भेज सकते हैं। यहाँ पे अकाउंट के थ्रू भी आप कर पाएंगे, UPI नंबर के थ्रू कर पाएंगे। इसके अलावा यहाँ पे मनी रिक्वेस्ट भी आप कर पाएंगे। सेम यहाँ पे नीचे आप लोगों को ट्रांजैक्शन हिस्ट्री देखने को मिल जाएगा। यहाँ से आप जो है अपना बैलेंस चेक कर पाएंगे। यहाँ पे नीचे में आप लोगों को एक सेटिंग का बटन देखने को मिल रहा होगा, इस पर आप क्लिक करेंगे। इसके बाद आप लोगों को सिंपली इसे अलाउ कर देना है। अलाउ करते ही आप लोग यहाँ पे देख सकते हो आप लोगों को जो क्यूआर कोड है यहाँ पे आ चुका है। इसे आप लोग डाउनलोड कर सकते हो, शेयर कर सकते हो। यहाँ पे आप लोगों का जो अकाउंट है यहाँ पे प्राइमरी अकाउंट देख सकते हो। यहाँ पे मैनेज कर सकते हो आप अपने अकाउंट को, यहाँ पे ऐड कर सकते हो अकाउंट, यहाँ पे आप चेंज कर सकते हो अपने एम पिन को। यहाँ पे हेल्प सपोर्ट का भी ऑप्शन मिल जाता है। लिंक करने के बाद आप लोग जो है इस प्रकार से इस एप्लीकेशन में आएंगे तो इस प्रकार से इंटरफेस मिलेगा आपको। आप जिसको भी पेमेंट करना चाहते हैं या फिर रिचार्ज करना चाहते हैं आप लोग यहाँ से कर पाएंगे। I hope दोस्तों आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आई तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अगर आपका कोई भी सुझाव है तो हमें कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। और आपको अगर वीडियो काफ़ी अच्छा लगा, अगर आपको लगता है कि इसे शेयर किया जा सकता है तो आप शेयर भी जरूर कीजिएगा। मिलते हैं दोस्तों किसी और नेक्स्ट।